अस्सलामुअलैकुम। इस वीडियो के अंदर दो Announcement की बात करनी है जो कि HEC की तरफ से आए हैं और ये Announcement उन स्टूडेंट्स के लिए बहुत हेल्पफुल होंगे जो कि समझते हैं कि HEC का टेस्ट देना चाहिए, उसकी तैयारी करनी चाहिए और हमेशा उन स्टूडेंट को पता होता है जिन स्टूडेंट ने इससे फ़ायदा उठाया होता है। मसलन अब अभी तक किसी स्टूडेंट का HEC में हुआ है और वो जाके मेडिकल कॉलेज में पढ़ रहा है, तभी उनको पता होगा कि HEC के कितने फ़ायदे होते हैं। अब वो Announcement क्या है, किस तरह है, उसको आपको दिखाते हैं ताकि वीडियो भी लेंथी ना हो और आपकी चीज़ें भी क्लियर हो जाएं। आप लोगों ने अक्सर एक scholarship का नाम सुना होगा, हंगरी scholarship के नाम से, ठीक है। हंगरी scholarship आप सब ने सुना होगा, scholarship, ठीक है, नंबर वन। दूसरा एमडी कैट लिख रहा हूं मैं, साथ में लिख रहा हूं बीएमसी, इससे रिलेटेड कुछ है। तीसरा जो है 2024 टेस्ट fata और Balochistan, ठीक है, fata एंड Balochistan. अब इनसे रिलेटेड क्या है, क्यों लिखे मैंने? देखें, HEC वालों का कहना है कि इस दफ़ा हम लोग सबसे पहले कि इस दफ़ा जो टेस्ट होगा वो जल्दी होगा HEC का। HEC का टेस्ट पहले एक फॉर्म जमा होता था, लेट प्रोसेस चलता था, ऐसा नहीं होगा। इस दफ़ा टेस्ट जो है वो जल्दी होगा। अगस्त के लास्ट में या सितंबर के स्टार्टिंग में HEC का टेस्ट इस दफ़ा होगा fata और Balochistan के स्टूडेंट्स के लिए। इस दफ़ा syllabus बिल्कुल वही होगा जो लास्ट ईयर वाला था। इस दफ़ा और क्या क्या चेंजिंग्स होगी, उसमें एज लिमिट जो है वो 22 साल होगा और इस पे भी बातें हो रही हैं, शायद आ, कुछ महीने ऊपर कर लें, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली 22 साल ही होगा। और दूसरी बात, हंगरी scholarship से रिलेटेड दोबारा scholarship आ रहे हैं, इसके लिए स्टूडेंट्स अभी से तैयारी पकड़ लें, उनके लिए ज़्यादा बेहतर है। और इसका ये फ़ायदा होगा कि लास्ट ईयर ये जितने स्टूडेंट्स ने पास किया था उनको ईमेल्स भी आ चुके होंगे। उसके बाद M D CAT B M C लिखा है मैंने। इस दफ़ा जितने स्टूडेंट्स ने पहले तो बीएमसी का टेस्ट पास किया था, फिर HEC का भी पास किया था, फिर वो डिप्रेशन में थे, यानी कि एक हेजिटेशन थी उनको कि अगर हम बीएमसी का सीट अवेल कर लेते हैं तो ऐसा ना हो कि हमारा HEC का सीट चला जाए। लेकिन इस अपकमिंग ईयर में ऐसा नहीं होगा। अब की अपकमिंग ईयर में ऐसा होगा कि आपको पहले से एक चॉइस दी जाएगी, पहले लिस्ट बीएमसी से HEC तक नहीं पहुंचेगा, वो लिस्ट आपको पहले से पता होगा कि बीएमसी में आप कौन सी पोजीशन पे हैं और HEC में बीएमसी का सीट आप अवेल कर लेते हैं तो HEC में आप हो सकते हैं या नहीं हो सकते, ठीक है। ये चीज़ें इस दफ़ा क्लियर कट होंगी HEC की तरफ से। आ, पहले तो कन्फ्यूजन होती थी कि HEC लें या बीएमसी लें, लेकिन इस दफ़ा ऐसा नहीं होगा। तो इसके लिए syllabus जो है सिलेबस वही लास्ट ईयर वाला होगा, ठीक है, लास्ट ईयर वाला होगा। ये HEC की कुछ बातें हैं। एक Announcement अब जो कि मेरी तरफ से चल रहा है वो ये है कि ऑनलाइन क्लासेस मैंने स्टार्ट की हैं, ठीक है, ऑनलाइन HEC की क्लासेस, ऑनलाइन HEC क्लासेस, उसमें आपको मैथमेटिक्स पोर्शन पढ़ाया जाएगा, ठीक है, मैथ्स का जितना भी सिलेबस है, और आपको इंग्लिश का पोर्शन पढ़ाया जाएगा। इसके लिए हमने कल क्लासेस का आगाज़ किया था और हमने एक माइल्ड यानी एक छोटा सा इंट्रोडक्शन लिया था। आज हमारी प्रॉपरली एक सीक्वेंस के हिसाब से क्लास स्टार्ट होगा। अब इसके लिए दूसरी बात यह है कि कुछ स्टूडेंट कहते हैं कि मैथमेटिक्स इंग्लिश के साथ हमें बायो केमिस्ट्री भी करवा दें, तो उसके लिए भी जगह है, अगर आप लोग करना चाहें तो इंटरेस्टेड स्टूडेंट्स बता सकते हैं। इसके अलावा कुछ स्टूडेंट्स होते हैं वो कहते हैं कि हमें सेपरेट क्लासेस चाहिए, ठीक है, जिसमें कोई स्टूडेंट और ना हो, एक मैं हूँ एक वो स्टूडेंट हो, ऑनलाइन जूम के थ्रू क्लासेस होगी। इस तरह भी हम स्टूडेंट को प्रोवाइड करते हैं अगर स्टूडेंट खुद इंटरेस्टेड हो तो। इसके लिए भी आप मुझसे कांटेक्ट करके डिटेल पूछ सकते हैं ताकि हम उसके मज़ीद जो भी डिटेल्स हैं वो आप तक प्रोवाइड कर दें। तो होपफुली आपको यहाँ तक ये HEC के Announcement और ऑनलाइन क्लासेस की डिटेल समझ आ गई होगी। फिर भी कोई कन्फ्यूजन रहता है तो आप लोग पूछ सकते हैं। इस दफ़ा HEC का जो हम लोग ऑनलाइन टेस्ट क्लासेस स्टार्ट कर रहे हैं उसमें सिलेबस जो है दो दफ़ा करवाया जाएगा, ठीक है, और इसी इसका ये फ़ायदा होगा कि मैथ और इंग्लिश में इंशाल्लाह आप लोग मार नहीं खाओगे। उसके साथ साथ हम लास्ट में पास पेपर्स और अथेंटिक एमसीक्यूज़ डिस्कस करेंगे और आपसे प्रैक्टिस करवाएंगे टेस्ट के फॉर्म में, ताकि आपकी जितने भी जो बेसिक प्रॉब्लम्स थे वो क्लियर कट हो जाएं। तो यहाँ तक ये हमारी Announcement रही। उम्मीद है आपको ये चीज़ समझ आ गई होगी और जो भी स्टूडेंट इंटरेस्टेड होगा क्लास के लिए वो मुझसे कांटेक्ट कर सकता है, और बाकी जो भी कन्फ्यूजन हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स के थ्रू पूछ सकते हैं।